हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं मैं आप सभी लोगों का अपने एक नए वीडियो में। आज हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC के PET एग्जाम की। वैसे तो आप सभी लोगों को इसके बारे में सब कुछ पता होगा, ढेर सारी वीडियो देख चुके होंगे, लेकिन मेरे कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आप लोगों के साथ साझा करना चाहता हूं। तो उम्मीद करता हूं वीडियो में आप लोग आखिरी तक बने रहेंगे। तो देखिए, PET की शुरुआत हुई थी 2021 से। 2021 में PET स्टार्ट हुआ था। 2021 में क्या हुआ था, लगभग 20 लाख के आसपास जो है फॉर्म पड़े हुए थे। ठीक है, इनमें से जो एग्ज़ाम देने वाले कैंडिडेट थे वो लगभग 17 से साढ़े सत्रह लाख लोग जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था। 2022 की अगर हम लोग यही बात करें तो 2022 में क्या था, लगभग आपके 37 लाख के आसपास फॉर्म पड़े हुए थे। ठीक है, और इसमें जो एग्ज़ाम देने वाले कैंडिडेट थे वो लगभग 25 लाख के समथिंग जो है लोगों ने एग्ज़ाम दिया हुआ था। अब 2023 की बात करें तो भी कोई ऑफिशियल डेटा तो उपलब्ध नहीं है, लेकिन आप मान के चलिए कि 38 से 40 लाख लोग जो है इसमें फॉर्म डालने वाले हैं। ठीक है, 38 से 40 लाख लोग इसमें फॉर्म डालने वाले हैं। एक पॉइंट मैं आपको और बताना चाहूँगा 2021 के संबंध में। तो 2021 में क्या हुआ था, जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर आया हुआ था वो आपका 75.96 था, और अगर यहीं परसेंटाइल की बात करें तो 97.31 था। और अगर 2022 की चर्चा करें तो इसमें आपका जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर था वो 76.61 था, और परसेंटाइल की बात करें तो 98.98 था। अब अगर हम लोग 2023 के सापेक्ष में बात करेंगे तो लगभग मेरिट इसी लेवल में जाएगी। नॉर्मलाइज्ड स्कोर आपका जो है 75 से 78 के बीच में सिमट जाएगा, और परसेंटाइल की बात करें तो आपका 97 से लेकर के 99 तक आ जाएगा। ठीक है, तो ये पॉइंट जो है ये आप लोग माइंड में रखिएगा। ठीक है, अगर आगे फॉर्म आपको डालना है, अन्य जो वैकेंसीज आएंगी, तो ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में होनी चाहिए कि हम लोगों को लगभग 80 प्लस का जब आप टारगेट रखेंगे तो आपके 75, 74, 72 या 76 ऐसे आने वाले हैं। मतलब पेपर का लेवल इतना आसान भी नहीं होता जितना लोग हल्के में इसको ले लेते हैं। और एक चीज़ थोड़ी सी मैं क्लियर कर दूं, फॉर्म तो जो है 38 से 40 लाख लोग डालेंगे, लेकिन मान के चलिए 3-4 लाख लोग तो एग्ज़ाम देने ही नहीं जाएंगे। कोई रीज़न हो, हो सकता इच्छा ना हो, हो सकता कुछ मजबूरी हो। और इसके अलावा 10 से 15 लाख लोग तो ऐसे जाएंगे जो बिल्कुल रूटीन बना हुआ है कि पेपर फॉर्म भरा है तो चलो दे आते हैं, तुक्के मारेंगे केवल। ठीक है, और इनमें से 3-4 लाख लोग ऐसे होंगे जो बिल्कुल जेन्युइन कैंडिडेट होंगे। एक एक क्वेश्चन के लिए वो आपसे फाइट करेंगे। ठीक है, आप लोगों का कंपटीशन इन तीस चालीस लाख, अड़तीस चालीस लाख लोगों से नहीं है, आप लोगों का कंपटीशन वो 2-4 लाख लोगों से है जो लोग अच्छे से प्रिपेयर कर चुके हैं।
ठीक है, तो उनसे आप लोगों का असल कंपटीशन है, आप लोगों को उनको बीट करना है, उनसे आगे निकलना है। आइए एक थोड़ा सा सिलेबस पे नज़र डाल लेते हैं, वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। सिलेबस आप लोग देख ही चुके होंगे, मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं, लेकिन मैं कुछ अपने पॉइंट रखूँगा, उनको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ये देखिए सिलेबस है। इंडियन हिस्ट्री आपका जो है पाँच नंबर का आता है, इंडियन नेशनल मूवमेंट पाँच नंबर का, जाग्रफी पाँच नंबर का, पॉलिटी पाँच नंबर का, जनरल साइंस पाँच नंबर का, करंट अफेयर्स आपका बीस नंबर का आता है, दस नंबर करंट अफेयर्स और दस नंबर जो है आपका जनरल अवेयरनेस। ठीक है, इंडियन इकोनॉमी पाँच नंबर की। मैथमेटिक्स की बात करें तो पच्चीस नंबर का आता है, पाँच जो है आपका अर्थमेटिक का रहता है और डीआई आपका बीस। ठीक है, ये कुल मिला के हो जाएगा आपका पच्चीस। हिंदी आपकी पंद्रह नंबर की आती है, जनरल हिंदी पाँच नंबर की, हिंदी पैसेज दस नंबर का, तो ये हो गया आपका पंद्रह नंबर। इंग्लिश पाँच नंबर का और आपका रीजनिंग पाँच नंबर का। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो करंट अफेयर्स की हम लोग बात करें तो बीस नंबर इसके हो गए, और अगर हम लोग बात कर लें मैथ्स की तो पच्चीस नंबर इसके हो गए, और हिंदी की बात कर लें तो पंद्रह नंबर इसके हो गए, ये आपके सिक्सटी नंबर हो गए। ठीक है, और उसके बाद इंग्लिश भी बड़ा नॉर्मल सा आता है, इंग्लिश और रीजनिंग तो आप पूरा पूरा कर ले जाएंगे। तो अगर इन दोनों के नंबर भी ऐड हम लोग कर दें तो इसमें अगर हम लोग दस जोड़ देंगे तो सेवेंटी नंबर हो गए। क्लियर है? इंडियन हिस्ट्री, इकोनॉमी, पॉलिटी और जनरल साइंस और इंडियन इकोनॉमी, तो पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, पाँच बीस, पाँच पच्चीस, पाँच तीस, तीस नंबर से मैं मान के चलूँ आप कम से कम बीस नंबर तो निकाल ही लेंगे। ठीक है, तो इसमें अगर हम बीस और जोड़ दें तो ये आपके हो गए नब्बे नंबर, नब्बे नंबर हो गए। अब नब्बे क्वेश्चन हो गए, अब इनमें से आपके कुछ गलत होंगे, हम रेशियो मान लेते हैं कि आपके पंद्रह क्वेश्चन गलत हो गए, इनमें से मैं पंद्रह माइनस कर देता हूँ। जब इनमें से पंद्रह माइनस कर देंगे तब भी तो आपके पचहत्तर नंबर आ रहे हैं, आ रहे नहीं आ रहे हैं भाई, पचहत्तर नंबर तब भी तो आ रहे हैं। तो पचहत्तर नंबर स्कोर करना कोई बड़ी बात नहीं, बशर्ते सीरियसनेस के साथ तैयारी होनी चाहिए, आपके अंदर वो जुनून होना चाहिए, वो आपका जज्बा होना चाहिए, तभी आप पचहत्तर प्लस सेवेंटी फाइव प्लस नंबर अगर आपको लेना है तो आपको अंदर अपने एक आग पैदा करनी होगी कि तैयारी करनी है तो बस पेट की ही करनी, बाकी सब भूल जाओ, पूरी तरीके से जुट जाना है। अभी बहुत सारे लोग होंगे जो लोग तैयारी छोड़िए फॉर्म ही नहीं भरे होंगे, उन लोगों को पंडित जी ने बताया होगा कि बस लास्ट डेट वाले दिन भरना है तो भरना है, फिर बोलेंगे सर्वर नहीं चल रहा था सर और मैं फॉर्म भर नहीं पाया, फीस डिपॉजिट कर दिया, फाइनल सबमिट नहीं कर पाया, बहुत सारे बहाने होंगे। और कुछ लोग होंगे जो यूट्यूब पे रिसर्च कर रहे होंगे कि भाई खान सर का लें या पीडब्ल्यू वालों का पेड बैच ले लें या फिर टारगेट विद आलोक का ले लें या किसका ले लें, किसी भी इंस्टीट्यूट का ले लें। मैं ये कहूँगा आपको जो पसंद लगता है, पीडब्ल्यू अच्छा लगता है, खान सर अच्छा लगे, बैंकर अड्डा लगे, जो भी लगे, अगर आपको लेना है, ज़्यादा फीस नहीं है, चार पाँच सौ रुपये का कोर्स है, आप एक बार दो चार वीडियो देखें जिनके आपको समझ में आ रहे हों, ठीक है, वो आप ले लें आंख बंद करके। भाई एक सौ पचासी रुपये इसमें लगा सकते हैं, दो चार सौ रुपये और लगा दें, आप ले लें एक कोर्स, कम से कम वो हो जाएगा तो आप बैठेंगे तो उसके सहारे। भाई चार, ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए आपको चार से पाँच घंटे रेगुलर देने हैं अच्छी तरीके से। जब आपके पास कोई कोर्स होगा तो आप बैठेंगे, तैयारी करेंगे। खैर जो भी है कोर्स आप अपने हिसाब से लीजिए, मैं उसमें ज़्यादा सजेशन नहीं देना चाहूँगा, और आप कंप्लीट कर लीजिए। और मैं इतना ही कहूँगा कि ये जब आप कर लेंगे और अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे तो पचहत्तर प्लस नंबर कहीं नहीं गए, आप बड़ी आसानी से ला सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सभी लोगों से फिर मुलाकात करूंगा कुछ अच्छे से पॉइंट और कुछ अच्छे से चीज़ों के साथ में, और मुझसे जो मदद हो सकेगी पेट के लिए मैं आप लोगों की करने के लिए तैयार हूँ। Thank you.